हम लोग यहाँ पे दोस्तों मौर्य मौर्य काल हो चुका है और यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में मौर्योत्तर काल से यहाँ से प्रश्न देखेंगे, जो कि आपको एक सौ पचासी ईसा पूर्व से लेकर तीन सौ उन्नीस ईस्वी तक मानी जाती है आपको मौर्योत्तर काल। और मौर्य काल जो है आपकी इससे के बाद जो है आपको यहाँ पे तीन सौ बाईस ईसा पूर्व से लेकर एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक मानी जाती है। हम लोग इसमें जितने भी प्रश्न हैं मौर्योत्तर काल में जो कि इम्पोर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पे तीस प्रश्न इस वीडियो में शामिल करेंगे, जो कि सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे आपके SSC, Railway हो गया, आपके और भी जितने भी एग्ज़ाम होते हैं सभी एग्ज़ाम के लिए स्टेट के एग्ज़ाम हो गए, आपके यूपी के एग्ज़ाम जो हो गए, आपके बिहार के एग्ज़ाम हो गए, मध्य प्रदेश के एग्ज़ाम हो गए, सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और देखिए, आपको मौर्योत्तर काल देखना है तो आप आई बटन पर क्लिक करके यहाँ से देख सकते हैं उस वीडियो को। अब यहाँ से हम लोग पहला प्रश्न स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो में तीस प्रश्न लिए गए हैं। यहाँ पे पहला प्रश्न है आपका, अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या कर किसने शुंग वंश की स्थापना एक सौ पचासी ईस्वी ईसा पूर्व में की थी की? तो आपको अंतिम जो मौर्य सम्राट सम्राट था वह बृहद्रथ था, उसकी हत्या आपको पुष्यमित्र ने की थी। और आपकी कब की थी? तो एक सौ पचासी ईसा पूर्व और शुंग वंश की स्थापना की। ये यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बन जाते हैं कि मौर्य साम्राज्य के अंतिम जो सम्राट था वो कौन था? तो बृहद्रथ था, ठीक है। और बृहद्रथ की हत्या किसने की? तो आपको पुष्यमित्र ने की थी। और कब की थी? तो एक सौ पचासी में ईसा पूर्व में। और आपके किस वंश का था? तो शुंग वंश का। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से देखेंगे, पुष्यमित्र शुंग मौर्य सम्राट बृहद्रथ की राजकीय सेना में किस पद पर आसीन था? तो किस पद पर आसीन था? तो सेनापति था, यहाँ पे ये हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन देखेंगे, कर्ण वंश का संस्थापक कौन था? तो कर्ण वंश का संस्थापक वासुदेव था, ये हो जाएगा। यहाँ पे प्रश्न नंबर चार देखेंगे, सातवाहक वंश, सातवाहक वंश का संस्थापक कौन था? तो सातवाहक वंश का संस्थापक सिमुक था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अब हम लोग यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न देखेंगे, सातवाहनों ने पहले स्थानीय अधिकारियों के रूप में काम किया था, किसके अधीन? तो मौर्य के अधीन। सातवाहन जो था मौर्य के अधीन अधिकारी के रूप में काम किया था। यहाँ पे हम लोग छः नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया था? तो कौन था? तो आपका कनिष्क था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न है, कुषाण काल के दौरान मूर्तिकला की गंधार शैली निम्न में से किसका मिश्रण है? तो गंधार शैली किसका मिश्रण है? यहाँ पे मूर्तिकला की गंधार शैली किसका मिश्रण है? तो आपकी भारत ग्रीक शैल शैली की, भारत ग्रीक शैली की, यानी कि डी हो जाएगा। यहाँ पर हम लोग प्रश्न नंबर आठ देखेंगे, कनिष्क की राजधानी थी, तो कनिष्क कहाँ अपना राजधानी बनाया था? तो आपको पुरुषपुर में बनाया था, ये हो जाएगा यहाँ पे पुरुषपुर में उसकी राजधानी थी कनिष्क की। यहाँ पर नौ नंबर देखेंगे प्रश्न, पुरुषपुर पुरुषपुर निम्नलिखित में से किसका दूसरा नाम था? तो पुरुषपुर किसका दूसरा नाम था? पेशावर का, यानी कि सी हो जाएगा यहाँ पे, पाकिस्तान में है पेशावर। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न, प्रश्न नंबर दस, चरक किसके राज चिकित्सक थे? तो चरक आपको कनिष्क के राज चिकित्सक थे। ग्यारह नंबर प्रश्न देखेंगे, तक्षशिला के प्रसिद्ध स्थल होने का कारण था। तो तक्षशिला के प्रसिद्ध स्थल होने का कारण क्या था? तो एक गंधार कला के कारण ये प्रसिद्ध स्थल था, यहाँ पे सी हो जाएगा। यहाँ पर हम लोग बारह नंबर प्रश्न देखेंगे, भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई? तो स्वर्ण मुद्रा किसने चलाई भारत में? तो आपको इंडो बैक्ट्रियन ने, यहाँ पे बी हो जाएगा, इंडो बैक्ट्रियन ने सबसे पहले स्वर्ण मुद्रा चलाई। अब नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह है, किस संग्रहालय में कुषाणकालीन मूर्तियों का संग्रह अधिक मात्रा में है? तो किस संग्रहालय में कुषाणकालीन मूर्तियों का संग्रह अधिक मात्रा में है? तो मथुरा संग्रहालय में, ये ऑप्शन हो जाएगा। ये सभी देखिए प्रश्न SSC में पूछे गए हैं। उसके बाद रेलवे में भी बहुत सारे प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं जो पूछे गए हैं। उसके बाद आपके बिहार BPSC का होता है और भी आपके यूपी का जो एग्ज़ाम होता है, वैसे इसमें प्रश्न बहुत सारे पूछे गए हैं, लेकिन ये जितने भी प्रश्न हैं बहुत सारे एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए यहाँ पे हम लोग तेरह तो हो गया, चौदह नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने सोने के सर्वाधिक शुद्ध सिक्के जारी किए? तो सोने के सर्वाधिक सिक्के किसने जारी किए? तो कुषाण ने, ठीक है। और नेक्स्ट प्रश्न हम लोग यहाँ पे देखेंगे, सातवाहनों के समय में मुद्रा सर्वाधिक किस काल में बने? तो सातवाहनों के समय पूछ रहा है ये। और कुषाण जो था, यहाँ पे कुषाण देखिए बोल रहा है कि सर्वाधिक शुद्ध सिक्के किसने जारी किए? तो कुषाण ने जारी किए। और यहाँ पे इंडो बैक्ट्रियन जो थे भारत में सबसे पहले सिक्के जो जारी किए थे, यहाँ पे जो प्रश्न नंबर तेरह है, आप यहाँ बारह है, भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई? तो आपको इंडो बैक्ट्रियन ने चलाई। उसके बाद यहाँ पे प्रश्न बनता है, प्रश्न नंबर तेरह, किसने सोने के शुद्ध सिक्के चलवाए? तो कुषाण ने सोने के सिक्के। और यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न देखेंगे, सात वाहनों के समय में मुद्रा सर्वाधिक किस धातु के बने थे? तो आपको सीसा के बनाए गए थे, सीसा के धातु, सीसा के यहाँ पे बनाए गए थे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये आप तीनों प्रश्न लिख लेंगे कहीं पे, क्योंकि इसमें बहुत सारे आपको डाउट्स क्रिएट हो जाते हैं जब आप पेपर में देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे सोलह नंबर हम लोग प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कनिष्क के शासनकाल कौन थे? तो कनिष्क के समकालिक, सॉरी कनिष्क समकालिक यहाँ पे पूछ रहा है, कनिष्क समकालिक कौन थे? तो कनिष्क के समकालिक नागार्जुन, अश्वघोष, वसुमित्र, यानी कि बी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखेंगे, प्रश्न नंबर सत्रह, किस वंश के शासकों ने ब्राह्मणों एवं बौद्ध भिक्षुकों को करमुक्त भूमि या गांव देने का प्रथा आरंभ की? तो किस वंश के शासक ने ब्राह्मणों एवं बौद्ध भिक्षुकों को करमुक्त भूमि और गांव देने की प्रथा आरंभ की? तो आपको सातवाहक, सातवाहन यानी कि यह हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग अठारह नंबर प्रश्न देखेंगे, भारतीय रंगमंच में यवनिया यानी कि पर्दा का शुभारंभ किसने किया? तो भारतीय रंगमंच में यवनिया पर्दा यानी पर्दा का शुभारंभ किसने किया? तो आपके यूनानियों ने पर्दा का शुभारंभ किया। यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न देखेंगे, भारतीयों के महान रेशम मार्ग सिल्क रूट किसने आरंभ किया या करवाया? तो किसने करवाया? तो आपको कनिष्क ने करवाया। और ये प्रश्न आप देख सकते हैं Railway में कई बार पूछा गया है, SSC में भी पूछा गया है। ऐसा नहीं कि जो प्रश्न एक बार पूछे गए हैं वो बार बार नहीं पूछे गए हैं, कई बार पूछे गए हैं पेपर में, लेकिन यहाँ पे एक ही बार SSC में केवल लिखा गया है। यहाँ पे हम लोग बीस नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्न में निम्नलिखित में से किसने बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्राएं यानी कि सोने की मुहर, ठीक है, सोने की मुहर चलाई थी? तो किसने चलाई थी? तो मैंने सोने की शुद्ध, ऊपर में क्वेश्चन था कि सोने की शुद्ध मुद्राएं किसने चलाई थी? तो आपके कुषाण ने। और यहाँ पे है स्वर्ण मुद्रा यानी सोने की मुहर चलाई थी किसने? तो कुषाण शासकों ने, यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा। हम यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न देखेंगे। इक्कीस नंबर, चरक और नागार्जुन किसके दरबार के दरबार की शोभा थे? तो चरक और नागार्जुन कनिष्क के दरबार के शोभा थे। यहाँ पे शक संवत का प्रारंभ किस सम्राट के शासनकाल में आपको अठहत्तर ईस्वी में हुआ था? तो किसके शासनकाल में हुआ था? तो आपके कनिष्क के शासनकाल, यानी कि बी यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा।
हम लोग यहाँ पे तैंतीस नंबर प्रश्न देखेंगे, तेईस नंबर सॉरी तेईस नंबर प्रश्न प्रश्न तक्षशिला विश्वविद्यालय स्थित था। तो तक्षशिला आपको पाकिस्तान में स्थित था। यहाँ पे हम लोग तेईस नंबर प्रश्न को देखेंगे पाकिस्तान में, और चौबीस नंबर प्रश्न देखेंगे यहाँ पे प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक कौन था? तो कलिंग का महान शासक आपको खारवेल था। यहाँ पे चौबीस का आपको सी हो जाएगा, खारवेल। प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक कौन था? तो खारवेल। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे पच्चीस नंबर, कुषाण काल में सबसे अधिक विकास किस क्षेत्र में हुआ था? तो कुषाण काल में सबसे अधिक विकास आपको वास्तुकला में हुआ था, यानी कि डी हो जाएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न देखेंगे, सातवाहनों ने आरंभिक दिनों में अपना शासन कहाँ शुरू किया? तो सातवाहनों ने आरंभिक दिनों में अपना आंध्र में शुरू किया था, तो डी हो जाएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ पे छत्तीस से देखेंगे, छत्तीस नंबर, तो छत्तीस में पहला प्रश्न है, मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रसिद्धशाली प्रभावशाली शासक था। तो मौर्यों के बाद सबसे प्रभावशाली शासक कौन था दक्षिण भारत में? तो आपको सातवाहन था। यहाँ पे सैंतीस नंबर प्रश्न देखेंगे, बुद्ध की खड़ी प्रतिमा निम्न में से किस काल में बनाई गई? तो बुद्ध की खड़ी प्रतिमा किस काल में बनाई गई? कुषाण काल में, बी हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न देखेंगे, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो शुंग वंश के बाद किस वंश ने शासक किया? तो आपको कर्ण वंश ने, तो सी हो जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं BPSC में पूछा गया है, और ये प्रश्न आप देख सकते हैं झारखंड पीसीएस में पूछा गया है। तो कुषाण वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो आपको कर्ण वंश ने। इसके बाद हम लोग यहाँ पे लास्ट प्रश्न देखेंगे थर्टी नाइन, किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? तो चीनी जनरल जनरल ने किस कनिष्क को हराया था, किस चीनी जनरल ने? तो आपको पेनचाओ, यानी कि ये हो जाएगा पेनचाओ ने हराया था। तो ये आपको तीस प्रश्न है जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है, और यहाँ पे मौर्य काल यहाँ पे समाप्त होगा। अब अगला चैप्टर गुप्त काल है जो कि नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। और आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इससे हमें पता चलता है कि आप वीडियो देखते हैं, और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।